इंदावर शहर के अरावली परिसर में जहां 13 मंजिला इमारते खड़ी हुई है साल 2017 से पहले यहां पहाड़ियां थी और उन पहाड़ियों पर खरीब 5000 आबादी जुकियों में खुजर बसर करती थी तंगहाल जिंदगी बिजली पानी की सुबधाओं से दूर गज और फुट में सिमटती जुकियों में करीब 30 साल से धूब छाओं खेल रही उमीदें दिन दिवस दिहाड़ी मजदूरी के बल पर आगे बढ़ रहे थे तब साल 2017 का आया जब प्रधान बंतरी आवास योजनर से जहां जुकी वह मकान देने का फैसला आया और यहां की आवादी को दूसरी जगह बसा कर यहां फ्लैट निर्मान का काम शुरू हुआ साल 2022 में वहतारी भी साब ने आई जब यहां बसे 832 परिवारों को उनके मकान की चावी थमा दी गए आपस जब लोग आते हैं और अपने घरों में सिफ्ट होते हैं या नए घर में जब सिफ्ट होते हैं तो इनके चेहरे की जो खुशी होती है वो जितने समय भी एक साल दो साल दूर रहना पाथा है वो सारी चीजें भूल जाते हैं जब भी आप कुछ नया करना चाहते हैं तो कुछ समय तो ट्रांजीशन का कष्ट कर होता है लेकिन प्रधार मंतरी आवास यूजना ने एक करोल से अधिक एक करोल बीस लाख लाभार्थियों को देजभर में उनके सपनों का घर देने लिए अधुरिक और सूसजित तरीके से बने 35 मीटर के फ्लैट के लिए लाभार्थियों से बहस बीज हजार रुपए का पंजियन शुल दिया गया और बैंक से एक लाख असी हजार रुपए लोन के रूप में उपलब्द कराए गया और सपनों का आशियाना ख़ड़ा कर दिया गया मुकेश सिंग की उम्र 63 साल है दिव्यांग है मुकेश के चहरे की खुशे सब बया करती है पत्नी पुश्वा से मिलिये किसी तरह सिलाई बुनाई कर परिवार का भरन पोशन करती थी विश्वास नहीं हो रहा है कि घर की मालकिन बन गई है थोचा तो कभी नहीं था बाकि एक था कि सब लोगों को देख देख के हमको भी लगता था कि कभी हमारा ऐसा होगा बाकि वो सपना अब हमारा सही हो गया हम प्रधान मंतरी जी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे कि उनने जो ये योजना शुरू करीए गरीबों के लिए आज पूरे हिंदूस्तान में सक्षे से देवास दिले के राधे शाम भरभूती बीस साल पहले सबजी बेचने इंदौर आये इंदौर शेहर के स्लम में एक पीड़ी जवान हो गई दोनों बेटों की शादी भी हो गई प्रधान मंतरी आवास योजना से राधे शाम को तीन फ्लैट मिले हैं विश्वास नहीं होता कि सपना थकीकत में बदल गया है प्रधार मंतरी आवास योजना से इंदौर शेहर के सत्तर हजार से अधिक लोगों को लाब मिला है लाभार्थियों के लिए तीन श्रेडियों में फ्लैट नर्मान कर उन्हें उनके घर की चावी